हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है LUCKY SIR के ऑफिशियली एजुकेशन यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे वर्ग दो के रिजल्ट को लेकर। अगर आपने मध्य प्रदेश में वर्ग एक वर्ग दो का एग्जाम दिया है तो वीडियो जरूर देखें। स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब दोस्तों, घर बैठे अगर आप भी अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं, आपके सिलेक्शन होने की कितनी पॉसिबिलिटी है, तो जल्दी से हमें अपना roll number, date of birth comment करके बता दें। हमारी पीबी एक्सपर्ट टीम आपका रिजल्ट एनालिसिस करके वीडियो के माध्यम से आपको बता देगी। सुरक्षा की दृष्टि से हम आपका roll number, application number, date of birth को हाइड कर देंगे। आप लोग टेंशन बिल्कुल भी ना लें। तो स्टार्ट करें वीडियो आज का। अब name of candidate Prakash Kumar Pandey, father name Ram Lotan Pandey, category है इनकी अनरिजर्व, जेंडर है मेल, डोमिसाइल एमपी का, गेस्ट टीचर है। एक्सीलेंट, सुपर, आपको गेस्ट टीचर का लाभ जरूर मिलेगा। पोस्ट कोड अप्लाइड जीरो वन, यानी मैथ से किया है आपने अप्लाइड। अब देख लेते हैं आपका स्कोर। स्कोर है आपका एक सौ छः पॉइंट टू फाइव आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपका स्कोर रह गया है एक सौ एक पॉइंट नाइन्टी नाइन, यानी लगभग आपको चार नंबर का हुआ है नुकसान, जिससे कि आपकी मेरिट में काफ़ी रैंक गिर गई है। तो प्रकाश जी, अब देख लेते हैं आपकी कंसुलेट पोजीशन है छः हज़ार आठ सौ अंठानवे, इस रैंक पर सिलेक्शन नहीं होगा। अनरिजर्व कैटेगरी रैंक है छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस, इस रैंक पर सिलेक्शन नहीं होगा। रिजर्व कैटेगरी में रैंक होगी नहीं। अब बात कर लेते हैं क्या गेस्ट टीचर्स इनका सिलेक्शन हो सकता है क्या। गेस्ट रिजर्व कोटे में इनकी रैंक आएगी नहीं क्योंकि ये अनरिजर्व हैं। अब बात कर लेते हैं गेस्ट फैकल्टी अनरिजर्व में सेवन फोर्टी नाइन रैंक है, क्या सात सौ उनचास रैंक पर सिलेक्शन हो सकता है? तो प्रकाश जी, हम आपको बता दें, अगर आपके स्कोर थे एक सौ छः पॉइंट टू फाइव, नॉर्मलाइजेशन में आपके स्कोर कम नहीं होते तो आपकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती। लेकिन हम आपको बता दें, आप वर्ग तीन सी टेट यूपी टेट की तैयारी कर लें तो अच्छा होगा, क्योंकि आपकी पॉसिबिलिटी है यहाँ पे फिफ्टी परसेंट। ठीक है, आपकी सिलेक्शन के चांस कम दिख रहे हैं प्रकाश जी। 25% आरक्षण है, अगर आरक्षण को भी दिखा दें तो उसके अकॉर्डिंग भी आपकी रैंक सिलेक्शन की क्राइटेरिया में नहीं आ रही है। फर्स्ट काउंसलिंग में तो इम्पॉसिबल हो सकता है कि सेकंड काउंसलिंग में हो जाए, लेकिन चांस आपके बहुत ही कम है, फिफ्टी फिफ्टी। दोस्तों, इसी तरह अगर आप भी अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं तो जल्दी से हमें roll number, date of birth बता दें। हम जल्दी से आपका रिजल्ट एनालिसिस करके वीडियो के माध्यम से आप वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर जरूर करें। Thank you.